कैसे हैं आप सबी लोग और कैसी चल रहे है आपकी शॉट हैं की प्राक्टिस होगे और शॉट हैं किसी भी तरह का कोई प्रॉबलम होता है तो हम उस पे भी वर्क करने के लिए हमेशा प्रिपेर रहते हैं ठीक है आज का जो वीडियो मैं आपके लिए अप्लोड कर रही हूँ ये वीडियो आपका एक एडवांस आउटलाइन सेक्शन है ठीक है जैसे हम करते हैं ना स्मार्ट आउटलाइन एडवांस आउटलाइन का सेक्शन मैनेज करते हैं उसी फ्लो में ये वीडियो आपका स्मार्ट आ पेस बे जो आपकी वर्ट्स आते हैं या जो पैराज आते हैं हमारे जो भी आर्टिकल आते हैं उनमें ज्यादा तर यूज होने वाले वर्ट्स जो कि हमें जब लिखते समय हाथ भी अटक सकता है या हम इसक्षी भी हो सकते हैं तो आज हम वर्ट करेंगे उन कुछ शब्तों ठीके कुछ इजी हैं कुछ टफ हैं कुछ वो हैं जो शायद आपको पिछली कुछ स्मार्ट आउटलाइन में मैं एक्स्प्रेइन भी कर चुकी हूँ ठीके बच्चु कि यहाँ पर यह पूरा एक सेग्मेंट मिला है तो यहाँ पर भी मैंने आपको उनके पर फोकस किया है तो चलिए देखते हैं वो words कॉन से है और हम उन words पर कैसे वक्त कर सकते हैं ठीके तो चलिए सटार्ट करते हैं अपना वीडियो वीडियो को लास तक देखेगा सारे words को अच्छे से practice में लीजेगा practice से related किसी भी तरह का कोई confusion हो और आपको तो please आप comment box में लिखिएगा एसै solve करूँगी और आप कोशिश करूँगी कि आपको उसका एक easy format प्रवाइट कर बाम, ठीक है? तो देखिए, आज चो smart outline है, इसमें सबसे पहला जो word हमारा आता है, वो है किसी भी, किसी भी शब्द है, अब किसी का already हमने एक शब्द चिन बना रखा है, ठीक है? और उसी में हम भी भी add करेंगे, तो जैसे आपने जब ही, तभी शब्द बनाया है ना, किस तरह से बनाया था, तभी, ता में भा जोड़ दिया था, तभी बन गया था, ठीक है? इसी तरह से हम यहाँ पर बनाएंगे किसी, तो किस तरह से बनेगा इस शब्द देखिए? का की वेंजन रि यहाँ हम शब्द जिन बनाते हैं, उस तरह से बनाकर और भी इसमें बाहर को निकालके add कर सकते हैं, ठीक है? तो इस तरह से किसी भी, और शब्द छोटा नहीं होगा, जो नॉमल वेंजन रिखा हम वर्क कर रहे हैं, उसी वेंजन रिखा के according हम यहाँ पर खालिए भी, मतब साके वर्त को थोड़ा सा बाहर निकालते हुए बनाएंगे, तो भी भी add कर देंगे, नेक्स्ट शब्द है मारा रास्ट्री है, तो रास्ट्र का शिब्द रा की वेंजन रिखा, साका वर्त, और यह टा में रा का हुक निकालते हुए हम बनाएंगे, इस तरह से, और यहीं बनेगा हमारा, इसके बाद आपका आता है संकट के समय में, तो संकट का जो शब्द हम बनाते हैं, साका वर्त है, का की वेंजन रिखा को छोटा किया है, ठीके, तब बना संकट, के के लिए इसको थोड़ा बहार निकाला और समय का शब्द इसमें एड कर दिया, तो बने ग यहां पर इस शब्द को त, त, यका के लिए छोटा कर रहे हैं, तो यह रूल हमने यहां पर एप्लाई किया है, रूल भी आपको इन शॉट एक्स्प्रेन कर दी जा रही हूं, ताकि शब्द को रटना ना पड़े, हमेशा याद रखे, अगर रटने वाली प्रोसेस रखे तो डिक्टेशन के समय पर शब्द आप प्रॉपर नहीं बना पाएंगे, तो कोशिस कीजे, कि जो शब्द आप पढ़ रहे हैं, या जो भी आउटलाइन आप बना रहे हैं, वो आउटलाइन, आपकी रूल से या फिर कोई ना कोई उसमें जो भी लॉजिक है, उससे लिंक हो जाएं, और आपको समझ में भी आएं, इसके बाद देखिए, एक शब्द आ रहा है, मत साम्मेता, मत साम्मेता किसे लेकर देखिए, मत मदद वैसे तो आपका शब्द चिन है, ठीक है, तो हमने यहाँ पर यह मा को शौड बनाया, ठीक, और यहाँ पर हलका सा इसको निक साथ रहेंगे, यहाँ यह इसी प्लो में, जैसे हमने शब्द चिन बनाया था, किस का बनाया था? देखिए, मुश्किल का यह शब्द चिन बनाया था, इसमें क्या कि था? जाए एचा कि थोड़ा बाहर निकाल के वहीं पर लाकी वैसे ही, हम यहाँ पर मत साम्मेता के निर्नायक याकी विंजर दिखा को छोटा किया और दा और ला इसी में एड़ करती है जिसे मजदूर दल आपका मजदूर दल हो गया या अदर श्रमिक दल हो गया उसी तरह से निर्नायक दल निर्नायक का सिंबल बनाया और इसमें दल एड़ करती है निर्नायक दल इस तरह से इसके बाद आपका शब्द आता है फैसलो, तो देखिए फ हमने शुरू में काटा है, सा का बरत बनाया है, ला बनाया है, और चुकि बहु वचन शब्द है, तो हमने यहाँ पर एक छोटासा डॉट इंडिकेट कर दिया, यह मैंने गुमा के बनाया है, आप इतना नहीं गु जो यह बताएगा, कि यह जो शब्द है, यह प्यूरल फॉर्म में डिफाइन हुआ है, नेक्स देखिए शब्द आता है अपका दहलीज, तो यह देखिए दा बना, बड़ा हा बनाया, इसी को बाहर ले जाते हूँ ला बनाया, और इसमें जा का सरकिल, क्योंकि जा के जब मैंने आपको बताया था, उस समय पर मैंने आपको एक्स्प्लें किया था, तो जब शुरू में नहीं आता है, तो कहां आता है, या तो बीच में आता है, या फिर वेंजन के लास्ट में बनाया, तो क्या बनागे हमार दहलीज, अब जखिए नेक्स वर्ड जो हमारा आ अब इसमें दलिय तो यह ला बना और इसमें या जोड़ किया तो कैसे बना देखिए सर्व दलिय इस तरह से यह शब्द बनेगा जाके आपका ठीक है इसके बाद शब्द आता है आपका बैठ बैठक कर सकेंगे तो बैठक कर सकेंगे हम किस तरह से बनाएंगे देखिए बा क को बनाकर था को छोटा कर दिया तो सवय इसमें का जुड़ गया कर सकेंगे यहाँ वह बनाया है इसमें का को एड किया है और यहां मैं ने बाकी वेंज़न रिखा को छोटा पर दिया है तब उसमें अगला सब्दमने एड कर दिया दोनों में से जो format आपको इजी लगे आप वो एपलाई कर सकते हैं और आप मुझे कमेंड बॉक्स में भी बता सकते हैं कि आपको कौन सा वाला फॉर्मेट ज्यादा इजी लगा ठीके जिसे मुझे भी आगे शब्दों को आपके लिए बनाने में हेल्प मिले इसके बाद देखे शब्द आ रहा है आपका शुरुवाती तो शुरुवात का शब्द चिन है इसी में वा को छोटा करके लगाएंगे चुकि वा के बाद आ रहा है ता शुरुवाती नहीं आता है शुरुवाती शब्द हम बोलते हैं वा की वेंजन रिखा साउंड करती है इसी लिए हम यहाँ पर वा बनाते हैं ठीके इसके बाद शब्द आता है आपका मन भेद तो मन का सिंबल बना चुकि मन पे कोई साउंड नहीं है तो हमने इसको लाइन के उपर बनाया है ठीके भेद सेकेंड पे साउंड है तो हमने भा की वेंजन रिखा से इसको कट कर दिया है मन भेद इस तरह से इसके बाद आपका आया मत भेद एक मन भेद होता है और एक मत भेद यहाँ पर हमने क्या किया डैश लगाते हुए मा की वेंजन रिखा और यह ता का हुक ठीक है यह हो गया मत और यह हो गया भेद मन भेद मत भेद ठीक है खाली इसमें डायरेक्शन का अंतर है बाकी सिमिलर ही पढ़ने में आता है ओके नेक्स वर्ड आता है अपका नियमित इस तरह से आप बनाएंगे नियमित ठीक है यह ना की वेंजन देखा यह या की वेंजन देखा मा को छोटा किया और यह ताका हुक लगा दिया अंतराल तो तर का यह साउंड बीच में आ रहा है और अंकी मातर आ रहे है ठीक है तो हमने यह बनाया बड़ा ना की वेंजन देखा बड़ी बनाई लाइन पर चुकि सेकंड पे साउंड है और ला एड कर दिया इसमें अंतराल उपर वाला एड करेंगे तो हमारा फ्लो भी कर जाएगा इसलिए हम लाइन पर एड करेंगे जिससे यह इजली समझ में आए तो इस तर लाइन पे बना देंगे तो समय बन जाएगा ठीक है साकावरत मा की वेंजन रेखा और जब इसी शब्द को अब लाइन से काट के बनाएंगे क्योंकि एक होल्जेंटल स्ट्रोक है तो बेसिकली होल्जेंटल स्ट्रोक में जो दो प्लेस ही डिफाइन होते है एक लाइन के उपर एक लाइन पर बट कहीं कहीं पर हमने अपनी सुविदा के लिए उसको थोड़ा सा चेंज किया है ठीक है तो हम कैसे लिख सकते हैं सीमा जब लिखना होगा तो लाइन काट कर बस समपूर समय सीमा ठीक है इस तरह से बनाएंगे हम फिर शब्द आता है आपका सामना कर रहा रही रहे के लिए डबल हो गया है तो सामना कर रहा है इस तरह से यह ठीक है इस तरह से इस शब्द बन जाएगा हमारा जिससे कि आप इसको पढ़ भी सकें और आसानी से समझ भी सकें तो यह जितने भी शब्द थे इनमें बेसिकली कोशिस यह की गई है कि आपको आसा शब्दों को बनाने में और उससे जादा मैं फोकस यह रखती हूं कि शब्द पढ़ने में भी इजी हो ठीके इससे बना लेना ही हमारा टागेट नहीं होता है हमारा टागेट तब कम्पीद होता है जब हम अपने बनाय हुए शब्दों को आसानी से पढ़ भी पाएं तो चल ठीके और इसी में यह पाच छोटा हुआ और ता एड हो गया व्यापकता इस तरह से बनेगा इसके बाद आपका जो शब्द आता यह है जटिल ठीके तो जा की वेंजन देखा टा में ला और इसको छोटा कर सकते हैं एक तो फॉर्मेट यह कर सकते हैं आप जटिलता के एक रही है हम उच्छब को आसानी से पड़ पा रहे हैं हमें कन्फ्यूजन नहीं हो रहा है तो वो फॉर्मेट ज्यादा सही है ठीके नेक्स देखी मद्दे नंजर तो मा की वेंजन डिखा बनाई ना की वेंजन डिखा बनाई और जा में रा का हुख लगाते हुए मद्द कई बार कोई कई का शब्चिन है इस तीय के अल 이ной चफिन िस थी हमने यहाँ पर C bankruptcy क कमउबाइन कर दिया इतना है कि का इयल नमाथ बछा में आप सिंबल कमउबाइन कर दिया उसके बाद आपका आता है बिखर जाता है तो देखिए बा को short form में बनाया ब खा में राका होग जाता है ठीके इस तरह से हमें शब्द को बनाएंगे जा में जाता पूरा लिखा और है ता silent हो जाता है आपर ठीके इसके बाद हमारा शब्द आता है बुनियादी देखिए बा को again short किया यहां से नाकी वेंचन रेखा को बनाया या को short कर सकते हैं एक तो यह हो गया या को छोटा और मोटा कर दिया तो दा जोड़ गया ठीके नहीं समझ में आता है तो आप इसको बुनियादी ऐसे ये ए की मात्रा के लिए निकल गया इस तरह से भी बना सकते हैं ठीके बुनियादी आदत आ के लिए एक डैच बहार निकला दा बनाया ता के लिए ये ता चुकी कर लाइन में जुड़ रहा है तो एक कट किये हुए लाइन से जुड़ेगा तो तब हम यहां पर इसको लिए नहीं है नहीं में है अट कर दिया हमने ठीके नेता अब यहां पर शब्द थे कैसे थे नाता नेता और नीती सिम्पिल फॉर्मेट था नाता लाइन के उपर नेता लाइन पर नीती लाइन काट कर ठीके तो नाता नेता नीती इस तरह से यह बन जाते हैं इस शब्द फिर शब्द आता है आपका परस पर तो अपोजिट डिरेक्शन में जब हम साका बरत बनाते हैं तो उस बरत में रा भी जुड़ जाता है तो इसी फॉर्मिट में हमने यहाँ पर इसको बनाया तो क्या हो गया परस पर ठीक है एक दूसरे यह मैं आपको एडवांस आउट लाइन में बता चुकी हूँ ठीक है एक दूसरे खिलाफ तो देखिए यहाँ पर लाका हुका आगया खा की वेंजन देखा फ यह कट चुस्टोक है यह हमने पहले ही दे दिया यह इस तरह से खिलाफ ठीक है इसके बाद है आपका सियासी तो सियासी वर्ड कैसे लिखेंगे यहाँ में आ रहा है तो सा का ब्रत यहाँ की वेंजन देखा सा और यह की मातरा के लिए हम इसको थोड़ा बाहर निकाल देंगे सियासी ठीक है अवसर देती है तो अवसर देती है इस तरह से कम्बाइन कर देंगे हम यहाँ पर जरूरत हो जरूरत का शब्चन है न वही बनाया जामे ताका हुक और यह बहुचन कर दिया को कि वड़ा है तातकालिक तो ततकाल टिखा यह हलका सा डैश लगाये आपन था त्ञ ऐसी आज और क्पाशब्चन रिपेटिशिन मॉड में है इसलिए तो हमने लिखा तातकालिक ठीक है, next word देखते हैं अब हम, इसमें शब्द आ रहा है आपका व्यवहार, ओके, तो व्यवहार जो शब्द होता है हमारा, वो किस तरह से आप लेखोगे, वा बनाया, हा का बड़ा सिंबल बनाया, और रा अगे निकालते हैं, व्यवहार, इसके बाद हमारा शब्द आता है प्राथमिक, तो देखिए, प्रत्थम प्रणाम बनता है ना, तो प्रत्थम बनाया, और ये का जोड़ दिया, एक तो इस फॉमेट में बना सकते हैं, दूसरा आप कैसे कर सकते हैं, ये मा को छोटा कर दिया हमने, वेंजन रिखा ही छोटी बनाई, तो क्या हुआ, कि मा में का जुड़ गया, तो आप का की पूरी वेंजन रिखा बना के भी बना सकते हैं, या फिर आप मा की वेंजन रिखा को शोट कर दें, तो भी बन सकता है, ठीके, आवश्यक्ता, आवश्यक्ता का सिंबल है हमारा, आवश्यक्त में ही ता की वेंजन रिखा है तो चाती है, शा ना की बेंजन का और रा, ना और या, इस तरह से बनाएंगी, इसके बाद हमारा शब्दा आता है स्वागत योग्य। स्वागत योग जो शब्द है ठीक है इसको लिखने के लिए स्वागत का शब्द चिन है हमारा ये इस तरह से स्वागत अब इसमें हमें योग्य जोड़ना है तो अब क्या कर सकते हो स्वागत योग्य एक जो या है वो silent कर देते हैं तो स्वागत गय होगा तो योग ये पढ़ेंगे ठीके नहीं होते हुए भी वहाँ हम उसको define करते हुए पढ़ेंगे इसके बाद है आपका सबसे अच्छी बात यह है कि तो किस तरह से लिखेंगे आप सबसे अच्छी बात यह है कि इसके बाद आया शारीरिक रूप से तो शारीरिक रूप कैसे बना शारीरिक रूप से तो शारीरिक रूप से इस तरह से आप ऐड़ करदेंगे ठीके इसके बाद हमारा शब्द आता है यात्राएं यात्राएं किस तरह से लिखा हमने या का सीमबल बनाया और उसमें त्रा की बेंड का जो चाप होता है उसको या करेंगे और फिर्स प्लेस पे बनाएंगे और चूकि बहुवचन फां में है तो बहुँ बच्छन ही define करेंगे इसके बाद हमारा शब्द आता है वर्चुल वर्चुल जो वर्ड है ये English वर्ड है ठीक है आप इसको व बकरी वाला जो बा होता है उससे भी बना सकते हैं और व से भी बना सकते हैं दोनों फॉर्मेट से मैं आपको बता दे रही हूँ जो आपको convenient लगे फिर आप उसको यूज कर लिए ठीक है पहला वाला जो बता रही हूँ ये आपका है देखे वर्चुल ठीक है एक तो ये हो गया दूसरा इसी को आप लिख सकते हैं ये बनाया हमने वर्चुल इस तरह से लिख सकते हैं और एक फॉर्मेट अगर आप बनाना चाहें इसका तो यही फॉर्मेट आपका कैसे बनेगा वर्चुल चा को थर्ड प्लेस पे ले जाना जरूरी है उकी मातरा को डिफाइन करने के लिए तो इस तरह से भी बन जाएगा तो इन में से जो आपको बैस लगता है आप उसको एपलाई कर सकते हैं इसके बाद शब्द आता है हमारा ओन लाइन तो ओन यह हो गया लाइन अब चुकि आई की मातरा है तो इसको डिफाइन करेंगा इसको डिफाइन करने से ही यह वर्ड कम्प्लीट होगा ठीक है तो ओन लाइन फर्स प्रेस पे यह दुए-धुनिक साउंड हमने लगाई है आप इसको साउंड भी लगा सकते हैं आप लगाने के लिए इसमें डैश भी दे सकते हैं लेकिन डैश उतना ज्यादा हमारे लिए पढ़ने में इजी नहीं होगा जितनी यह दुए-धुनिक मातला है क्यों क्योंकि यह थोड़ा सा अलग फॉर्मेट में होगी तो ऐसे वर्ड जब हम बनाते हैं तो हमें कैच करने में बढ़ी आसानी होती है क्योंकि हमारे दिमाग में as a keyword यह लिंक हो जाते हैं ठीक है तो कोशिश किया कीजिए कि कोई भी शब्द अगर आप बनाएं तो उस शब्द को इस तरह से बनाएं ताकि आप जब उसको पढ़ें तो एकदम से माइंड पे क्लिक हो कि अब आता है मजबूत तो म जाका वरत और बाकी वेंजन रिखा को ताके लिए छोटा कर दिया मजबूत परमपरा ठीक है तो परमपरा ठीक है इस तरह से बनेगा परमपरा इसके बाद देखी जो शब्द आता है हमारा वो है बढ़ा सकते हैं तो बढ़ा सकते हैं जब हम लिखेंगे तो किस तरह से हम डिफाइन करेंगे इसको यहां पर बढ़ा के लिए बा और रहा की वेंजन रिखा जाएगी तो हमने लिखा बढ़ा सकते हैं ठीक है? सकता सकती सके का इसमें add कर दिया. इसके बाद आपका आता है समवाद. समवाद शब्द जब हम लिखेंगे तो सम के लिए एक छोटा सा ब्रत बनाते हैं. ठीक है? ये ब्रत हमने बनाया, इसी में वाद जोड दिया. समवाद. आप चाहें तो हलका सा बना के फिर वाद जोड़ तो ठीक है तो सम के लए यह आ जाता है सम वाद वाद में वाद की वेंजनी का थोड़ा मोटी-छोटी बनेगी न तो दा भी एड हो जाता है तो सम वाद ये भी नहीं आ रहा है तो आप समवाद इस तरह से भी लिख सकते हैं लेकिन ऐसे वर्ड हम बना चुके हैं तो क्या होगा वो हमारे दिमाग में रहेंगे लिंक हो जाते हैं तो हम इसको समवाद ऐसे लिखेंगे तो हमें ज़्यादा इजी समझ में आएगा ठीके आप बना के देखिए आपको कौन सा वाला ज़्यादा कन्विनियन लगता है वो शब्द लीजिए जो माइड में एकदम से क्लिक करें जब आप पढ़ने चलें तो आपको इफन बट नहीं हो अप तुरंत उस शब्द को समझ जाएं ठीके उस शब्द को आप टैक्टिस में लेंगे इसके बाद वर्ड आता है आपका आयोजित हलका सर डैश निकाला आ के लिए याकी वेंचन देखा जामे ता आयोजित ठीके इस तरह से यह शब्द हम बनाएंगे इसके बाद हमारा आता है शब्द नेक्स्ट जो है वो है खर्चा देखे खा में रा और चा लाइन से उपर बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर फर्स प्रेस साउंड है फिर शब्द आता है हमारा संचार तकनीकी तो देखे संचार ठीके तकनीकी के लिए मैंने आपको एक सिंबल बताया है ता में ना कैसे इस तैसे ता भी छोटा बने के लिए तब ही आप इसको मेंटेन कर पाएंगे और एक्जाम के लिए आप इस चीज को नोटिस केजिए कि अगर 80 की स्पीड मांगी है एक्जाम में तो कम से कम 90 आपको मेंटेन करनी ही होगी एक्कुरेट इस चीज को माइन में रखे ठीक है एक्कुरेट आपको 80 जब वहां चाहिए तो एक्कुरेट 90 मेंटेन करेंगे क्योंकि बहुत सारे हाइप होते हैं बहुत सारा क्राइटेरिया होता है जिसके कारण की हमारे स्पीड डल हो जाती है एक्जाम में तो हमारी ability होते हुए भी हम उसको gain नहीं कर पाते हैं तो आज हम एक step आगे बढ़के उसी पर work करेंगे तो चलिए देखते हैं आपकी dictation 90 words per minute फास्ट होगी तो उसी के recording आप इसको manage केज़ेगा 5, 4, 3, 2, 1, start किसी भी राष्टिय संकट के समय आपसी मत सामयता जरूरी है और मत सामयता के लिए निर्णायक दलों का साथ बैठना उससे भी ज्यादा जरूरी आज के समय में भारत जिन बड़े फैसलों की दहलीज पर खड़ा है वहां हम जितनी ज्यादा सर्वदलिय बैठक कर सकेंगे देश के लिए उतना ही अच्छा होगा संबब है सुरुवाती बैठकों में मन भेद और मत भेद ही नजर आएं इसलिए ऐसी बैठकों को नियमित अंतराल पर करना पड़ेगा आज भारत सीमा पर जिस संकट का सामना कर रहा है उसकी व्यापकता और जटलता के मद्दे नजर हमारा किसी विचार पर पहुचने के लिए साथ बैठना सबसे जरूरी है भारत संकट के मौके पर कई बार बिखर जाता है क्यूकि हम में साथ बैठने की बुनियादी आदत नहीं है पर दे के पीछे नेता भले परस पर संबंद निभा लेते हों मगर देश के सामने वे एक दूसरे के खिलाफ देखने में ही अपना हित देखते हैं ध्यान रहे यह सिहासी हित है इस हित को साथने में कोई बुराई नहीं राजनीती इसके लिए पूरे अवसर देती है लेकिन देश की मांग और जरूरतों का एक अलग ही इस तर है कोई भी देश अपने तातकालिक नेताओं और दलों से कहीं अधिक बड़ा होता है लेकिन आज जरूरी है कि इस सच को व्यवहार में लाया जाए और इसके लिए साथ बैठना प्रात्मिक आवश्यक्ता है ऐसे में किसी सर्वदलिय बैठक में बीस दलों का शामिल होना अनुकर्णिय और स्वागत योग्य है सबसे अच्छी बात कि इसमें शारीरिक रूप से पास आने या लंबी यात्राएं करने की जरूरत भी नहीं है कोरोना के दौर में की वर्चुल या ऑनलाइन बैठक की मजबूत होती परंपराने भी हमें मौकर दिया है कि हम परस पर समवाद बढ़ा सकते हैं पहले ऐसे समवाद आयोजित करने का खर्चा बहुत होता था लेकिन अब संचार तकनीकी में काफी सुधार आया है और इसकी मदद से राजनीतिक पार्टियां परस पर समवाद को कई गुना बढ़ा सकती है यह कहने में कोई हर्ज नहीं की समवाद बढ़ाने की सरवादिक जिम्मेदारी सत्ता पक्ष पर होती है सत्ता पक्ष को इन समवादों को पूरे लोकतांत्रिक धंग से आयोजित करना चाहिए हर पार्टि और हर सांसद का अपना महत्व है किसी भी दल में यह संतोश नहीं रहना चाहिए कि देश पर आय संकट के समय उसकी राय नहीं ली जा रही है जरूरी है कि किसी विशाल पार्टी की गोद में ही अच्छे विचार पलते हो संभव है कि किसी छोटी पार्टी के पास भी कोई ऐसा विचार हो जिससे बहतर देश सेवा संभव हो किसी भी लोकतंत्र में सबका मन और दिमाग टटोलते हुए चलने के अपने फायदे है भारतिये लोकतंत्र में यह काम जितना होना चाहिए था उतना नहीं हुआ डिक्टेशन फास्ट थी कैसी रही आपकी यह डिक्टेशन कोशिश किजिए जो वर्ड आपने लिखे हैं उनको explain जरूर किजिए लिखके मत छोड़ियेगा मैं बार बार आप लोग को recall कर आती हूँ कि डिक्टेशन कभी भी लिखके मत छोड़ा किजिए जो लिखा है उसको explain जरूर किजिए जब आप उस टिक्टेशन को proper explain करेंगे तब ही आप समझ पाएंगे कि वहाँ पर किस तरह से आपका वर्ड सही गया है या गलत गया है ठीके और तब ही आप उन tough words पर practice भी कर पाएंगे तो इसको proper manage कीजिएगा और आपकी help पे लिए हमने telegram group भी launch किया है जो youtube channel जो हमारा उसी नाम से telegram पे भी हमने अपना एक channel launch किया है जिसका main motive यह है कि आपके जो doubts होते हैं जो हम video पे आपके comment होते हैं जिनको हम proper guide नहीं कर पाते हैं तो वहाँ पर हम telegram के थूँ आपको pdf प्रोवाइड करा सकते हैं जिससे कि आप easily उसको समझ पाएं और कर पाएं और जो छोटे-छोटे doubts आपके रह जाते हैं तो आप उनको comment box में लिखिए मैं pdf proof आपको telegram पे प्रोवाइड कर दूँगी ठीक है जिससे वह आपके लिए easy हो जाएगा और short end आपके लिए easy बन जाएगी जो कि एक tough format आप लोग समझते हैं जो ऐसा है नहीं तो अगर ये video आपकी short end studies के लिए helpful रहा है तो please channel को like, share and subscribe कीजिए keep learning, keep watching, stay connecting, thank you